हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Samsung Galaxy A15 5G phone में आप लोग ऑटो ब्राइटनेस को कैसे इनेबल कर सकते हो। अगर आपके पास एक Samsung Galaxy A15 5G phone है और इस फ़ोन में जो है आपको ऑटो ब्राइटनेस को ऑन करना है। आप लोग चाहते हो कि गाइस आपका जो ये ब्राइटनेस है वो ऑटोमेटिकली कम या ज़्यादा होने लगे। जब भी आप लोग धूप में जाओगे तो आपका ब्राइटनेस जो है वो ऑटोमेटिकली बढ़ जाए और छाँव में आओगे तो आपका ब्राइटनेस ऑटोमेटिकली कम हो जाए। तो कैसे आप लोग जो है इस auto adjust brightness को इनेबल कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ऑटो ब्राइटनेस को इनेबल करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डिस्प्ले का। तो इस डिस्प्ले के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको ब्राइटनेस एडजस्ट करने के लिए स्विच देखने को मिलेंगे। उसके नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा adaptive brightness का। तो आपको जो इस adaptive brightness के ऑप्शन को ऑन करना है। ऑन करने के लिए हम इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही जो ऑप्शन है वो ऑन हो जाएगा और ऑन होने के बाद अभी जो है आपका जो ये ब्राइटनेस है वो ऑटोमेटिकली एडजस्ट होने लगेगा माहौल के हिसाब से। आपका जो ब्राइटनेस है, अगर आप लोग धूप में जाओगे आपको दिखाई नहीं दे रहा है आपका स्क्रीन, लेकिन यहाँ पर आपका जो ब्राइटनेस है वो ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा और अगर आप लोग छाँव में आते हो तो ऑटोमेटिकली कम भी हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Samsung Galaxy A15 5G phone में ऑटो ब्राइटनेस को इनेबल कर सकते हो और इसको यहाँ पर से यूज़ भी कर सकते हो और आपको इसको अगर बंद कर देना है तो यहाँ पर से बंद भी कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।